एक्ट्रेस यामी गौतम को ईडी ने समन्स भेजे हैं। यामी गौतम के अकाउंट में कुछ ऐसे फाइनेंसेस हैं जो उन्होंने एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को डिस्क्लोज नहीं किया है और इसके चलते ही ईडी ने यामी को समन भेजा है। ये पहली बार नहीं है जब ईडी यामी को पूछताछ के लिए बुला रही है। इससे पहले भी समन किया गया था, शायद यामी उस टाइम बिजी थी, वो नहीं जा पाई थी, इसलिए अब आज ईडी ने यामी गौतम को ये नोटिस भेजा है। सात दिनों के अंदर यामी गौतम को ईडी के सामने पेश होना है और जो उनके अकाउंट के वो फाइनेंसेस है जिसके बारे में ईडी जानना चाहती है उसकी डिटेल्स देनी होगी। एक्चुअली मामला जो है वो इंडियन करेंसी का नहीं है, फॉरेन के एक बैंक से कुछ पैसा जो है यामी गौतम के अकाउंट में आया है। इस फॉरेन के ट्रांजैक्शन पर ही ईडी की नजर पड़ी, जिसके बाद ईडी ने पता लगाया कि आखिर ये अमाउंट आया कहां है, तो उन्हें पता चला कि जो अकाउंट है वो बॉलीवुड एक्ट्रेस यामी गौतम का है, जिसके बाद ईडी ने उन्हें समन किया। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट का उल्लंघन किया है यामी गौतम ने। यामी गौतम ने न सिर्फ ये फॉरेन एक्सचेंज का अमाउंट अपने पर्सनल अकाउंट में लिया, बल्कि उन्होंने अथॉरिटीज को डिक्लेयर भी नहीं किया। ये पहली बार नहीं है जब बॉलीवुड इंडस्ट्री के किसी शख्स से ईडी ने पूछताछ की हो। इससे पहले दिनेश विजान, reah chakravarty और कई सारे लोगों से ईडी जो है पूछताछ कर चुकी है। आपको बता दें कि यामी गौतम ने हाल ही में शादी की आदित्य धार, जो कि उनकी फिल्म उरी के डायरेक्टर थे, उनको यामी गौतम डेट कर रही थी और एक सिंपल वेडिंग में दोनों ने एक दूसरे को जीवन भर के लिए अपना लिया।